इसी जी टीबी होस्पिटल के अंदर लगातार आनवरत रूप से ये हमारा जी टीबी होस्पिटल का डॉक्टर्स का जो ओल इडिया एस्टी ओमिसी माइनोट्री डॉक्टर्स एंड एंप्लूईस एसोसियेशन के द्वारा फोग्राउं तो किये जाते रहे हैं ये अच्छी बात की है होना चाहिए समाज में जागरुता लाने का और लोगों को अपने करतला का एसास कराने के लिए ऐसे प्रोग्राम की जबत है लेकिन इसके साथ-साथ जिन मुतों पें चल्चा होती है अगर उसका इंप्लिमेंटेशन पार्ट रहे जाएगा तो कोई ब सबसे जाएगा दुकत बात तो ये है आज हमारे समास के लेता गर्ण जो रिजल्यन उस सीट से जीत के तो जाते हैं लेकिन महा कुर्शी प्रात होने के बाद जो सही माईने में समीनार ने उनकी जिम्मेदारी टैकी है वो उस जिम्मेदारी को निबाते नहीं है जैसा अभी पीछे, अब्दुरह्मान जी बोल रहे थे, 132 सांसत, लोकसभा के अंदर, और 50 नहीं तो 20-30 सांसत कंसे कर राज्यसभा के अंदर, इतने सारे लोग हैंगर सब लोग के और इस बात का अहसाज कर लें, कि यह उनुम्हें कुरसीत किसे दिलवाई, क्यों दिलवाई, आपको धायर क्या है, आप यहाँ जिरान सब या संसत कंदर क्या करने आए है, अगर वो उसको इमान्दारी से अपने जिम्मेदारे को निभाए तो साय आज जो लोगों को चिंता महसूस हो रही है कि कुछ लोग देश को ताना साहिद की तरफ ले जा रहे हैं कुछ लोग खुले आप भीड में हमारे लोगों को मौग लेंची करके मार रहे हैं कुछ लोग खोले हैं हमारी मापेर्टी पीज़त रूठ लेते हैं कुछ लोग हमारे गाउँ के गाउँ में आचेरी करके हमारे घरों का जला देते हैं तरह उन्कारने की किसी कि मत न आओ चुकी तो करने वाले लोग हैं उनके उपर जो प्रेंट कार रहा है वो तो सो में से 10-15 लोग 10-15 लोग कभी भी 85-90 लोगों को मार नहीं सकते जब तक कि वो 85 लोग इस बाद का एसास ना कर ले कि हमारे मसले एक है हमारा दर्द एक है हमारे मुटे एक है हमारी लड़ाई जीतने का रास्ता भी एक है तो फिर प्लेट्फॉम अलग रहा क्यों फिर प्लेट्फॉम अलग रहा क्यों जब जाना यहां से साधरा है और नजदी पढ़ता है यहां से बाद लिटलो और जीटी रोड से सीधे फ्लाय अगर सुद्ट रोड पहुंच गए लेकिन कोई तो जा रहा है उदर तो भाई अलग लग समय पर पहुंचेंगे तब तक पता रहेगेगा साधरा मामना लुट चुका है सवाल यही कुछ ठोस करनी की जुर्दत है अगर यह जर्विशन ना होता तो मैं विश्वाश के साथ कह सकता हूँ मंत्री या एरमेले बनना या सांसत बनना तो दूर की बात है हम लोग को यह एक गाउं का परधान भी जीतने नहीं देंगे और अगर लोगों ने रिजर उजीक से हमको जिता के भेजा है तो कोशीकुशन के हिसाब से जिनको हम रिप्रजेंट करने के लिए मगए है उनके मुतों पर मजबूती से हमें डटना पड़ेगा लड़ना पड़ेगा हम लोग उनके एड़ोकेट है संसर्थ के अंदर या विदान समाओं के अंदर अपने समाओं के मुतों के उपर हमने लड़ाई रड़ेएं पर दोबाद पूर बात यहें कि लोग हमारे जाते हैं जाते हैं रिजर्जेर सीज्व से जीत के हैं और वह जाने के पाद गुलामी सिकुद्वर देते हैं उनकी पूरी ताकत पूरी जिंदी के अपनी सीर्ट और कुर्सी को पचाने पर लग जाती है मानलो कुर्सी मिल भी गई अंपया मेले बन गे, मदत ने बन गे उसके बाद क्या तो बन गया उसके बाद क्या एक बार बन जा gotten तो बार बन जा दस बार बन जा उस Sena क्या फिर पढ़े दाना है ऐसे कौन से कानून या कौन सी नीदियां आपने वहां सरकार के उपर दवाव डाल के बनवाई जिससे हमारी समास का भला होना है, हमारी समास का विकास होना है अब मैं वापस सब्जेक्ट पर आता हूँ कि सरकार जो कॉस्टिट्विसिन के द्वार अक्षणी गई उसकी अकाउंटेब्रेटी जनता के परती है, तो अकाउंटेब्रेटी कैसे करें, मैं यह कह रहा हूँ, इसको कोई पार्टी कॉल्टिक से ना ले, कोई यहां सोचना सुरू करते कि अपनानी की बात कर रहे हैं, पार्टी नहीं यहां समाज होता है, देश होता है, देश में रहने वाले लोग होता है, अच्छी बात A करे, B करे, C करे, अच्छी बात को अच्छा कहना चाहिए, और बुरी बात A करे, B करे, C करे, बुरी बा कि जिन लोगों के पास पैसे की कमी नहीं है उन लोगों को सरकारों की जरूरत नहीं है कि इतनी महेंगी सिसा हो लाग और रुपे महेंगी निफीश क्यों नहीं हो जिसके पास पैसा है वो अपने पैसे घिदम पर अपने बच्चे को अच्छे सच्छे स्कूल कॉलेज में या खाने की सामगरी या दूसरी चीजे या इलाज कितना ही महमा टोना हो अगर टॉक्टर उसको एक करोड रुपे भी खर्च बता दे लाज का जिसके पास पैसा है उसे सरकार की क्या ज़रत हो उपने एक और खर्च के राज करा लेगा लेकिन समिधान जो बात करता है वो देश में रहने वाले मेजोर्टी लोगों की बात करता है आर्टिकल 38 ओपिडियन कोंशिक्यूजन ये कहता है कि देश के अंदर जितने भी संसादन है उन संसादनों का विकेंदरी करन सरकार को सभी लोगों में समान रूप से निश्पच भाव से करना चाहिए लेकिन क्या संसादनों का विकेंदरी करन सभी लोगों में समान रूप से हुआ चंद लोग देश की सारी खेती की भूमी के माली क्यों है चंद लोग देश के पूरे वेपार के उपर कमज़ा क्यों की हुए है चंद लोग देश के सारे प्राकर्टिक संसादों का गोहन क्यों कर रहे हैं इस देश का मून लिवासी होने के नाते इस देश का नागरी होने के नाते क्या उन सारे संसादों पर हमारा हग नहीं है क्या इस देश में 80% लोग बुरी तरी से पिछड़ नहीं है क्या आज भी बहुत बड़ी मात्रों में लोग एलास ना मिलने की बज़े से अपने चान नहीं कमाते थे क्या आज भूत भूख सिक्सा मेंगी हो जाने की बज़े से अपने लोगों को बड़ाई छुड़ा के उसको काम नहीं कर बाते मस्दूरी नहीं कर बाते क्या यह नियाय है जो भारत के समयदान के प्रस्तावना में सबसे बड़ी जो चीज है वो समता नियाय वे बंदुता क्या सबके साथ नियाय हो रहा है क्या जात्ती की वज़े से हत्याय नहीं हो रही है क्या धर्म की वज़े से हत्याय नहीं हो रही है क्या जात्ती की वज़े से कुछ लोग सारे संदावरों पे कबसा नहीं कियो है देश का समयदान कितना ही अच्छा हो जुप्टर बावा से बंबिट कर जीने का था अगर उस समिधान को लागू करने वालों की नियत अच्छी नहीं है तो वो इस समिधान बुरा थाबित होगा और समिधान बहुत जग अच्छा ना हो लेकिन समिधान लागू करने वाले लोगों की नियत अगर अच्छी है तो वो समिरान भी कल्यानकारी साबित हो सकता है क्या है तो रेजुकेशन यानि सिख्सा और स्वास अगर ये दोनों क्या ये दोनों सरकार की प्राफ्टाइ नहीं होनी चाहिए चाए अमीर का बेटा हो चागरीर का बेटा हो मजदूर का बेटा हो किसान का बेटा हो किसी का भी बेटा हो और बिटी हो क्या उसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी पढ़ाई की सरकारों को नहीं उठानी चाहिए कोई अमीर वैद गरीब हो अगर पर फिमार हो जाए क्या उसके इलाज की जिम्मेदारी सरकारों को नहीं उठानी चाहिए और अगर सरकारें नहीं उठा सकती ऐसी सरकारों को रिजाइन करके चली जाना चाहिए वो सरकार किस काम की वो तो सरकार भारत के समिदान के अब उहिलना कर रही है आर्टिकल 33 से आर्टिकल 50 तर राजिक अलीज़ की निर्देश से गतलत है डारेक्टी प्रिंसिबर विश्केट पोलिसी जो बावा साह में दी उसमें देश की सरकार को राच्चे सरकारों को निर्देश दिया गया है कि आप सरकार को ऐसे ऐसे चलाइए ताकि सब लोगों को नयाय मिले सब लोगों को समता मिले सब को आगे बढ़ने के समान अवसर मिले सारे संसातों पर सब का बराबर का हिस्सा हो लेकिन अगर सर्कारें ऐसा नहीं कर पा रही है तो वो सारी सर्कारें फेल है दियार फेल वो सर्कारों को भारत के समिदान के नियत के हिसाफ़ चला रही है जो समिदान का जो लेटरल स्प्रीट के हिसाफ़ चला रही है अगर आज देश की कोई भी सर्कार सरकारी स्कूलों की इस्तिती को बहुत अच्छा बना दे लोगों के इलाज के खर्चे की जिम्मेदारी से उसको मुट करते पुरा अच्छा इलाज किरा दे अगर वो लोगों को चुकि हेल्ट एजूटिसन के साथ-साथ बिजली और पानी ये दोनों बेसिक नीड है जो हर परिवार को हर अदमी को चाहिए चाहिए को गरीव और अमीर हो और ये सरकार की जिम्मेदारी नहीं जिए सब को देना अगर कोई सरकार लोगों को भिश्गी और पानी मुट दे दे तरस हो ना की स्वाहिए कि अर वाबाüne के समीधान जिएख और जिएख लगे और किसी में संवाकार की जवाब ही होतीजान लेकिन सरका Champ चूल shells जीतने के बाद अगर वो अपनी जवाब नहीं से भाग जाए अगर वो हर चीज के दाम बढ़ाना सूप कर दे चुकि यह मैं एक्जांपल देके बताऊंगा जब भारत आजाद हो उस प्रक्त तब तो कोई पब्लीक स्कूल नहीं होते थे हो हैंआ हूर गरीप हो राश्रक्ति हो चप्त बासी हो प्रिदान कुंत्र हो है मंत्रि हो औरест कोई फीनिस्में हो सबी के १र कर भी सरी कार ऐसकूल थे और सरकारी स्कूल में पढ़ाईश सब के लिए एग जैसी थी पंषपात इसा होता था कोूई तलित का बच्चा है, पिछेरे सामाज का बच्चा है, आदिवासी है, माइनोर्की से उसको पीछे बिठा दे टीचर, अपने पसंदीता बच्चे को आगे बिठा दे, इस तरह एका तो पक्षपा था, लेकिन जब टीचर ब्लेक गोर्ड में बढ़ाता था, पढ़ाता तो सरकारी स्कूल चलकर रहते, प्राइवेटी स्कूलों को खोलने के तिरुकुल इजाज़त मिलने नहीं चाहिए थी, अगर हैल्थ पूरी तरह सरकार कर दिन होता, पर प्राइवेट क्लिनिक या होस्पड़क बनाने की इजाज़त होनी नहीं चाहिए थी, सब को समान रूप से समान सिख्सा, सब को समान रूप से स्वास सेवाएं, सरकार खूद अपनी जिम्मेदारी पोखाती खर्चा पूरा, तो देश तरकी करता है, लेकिन सरकारों ने जान मुझके पुपली स्कूल खोलना सुरू किया, और सरकारी स्कूलों के इस तक गिराना सुरू किया, और सिख्सा इतनी महगी हो गई, जब प्राइबेट स्कूल खुलते चले गए, सरकारी स्कूल कमजोर होते चले गए, हालत यह है कि पिछले 15 सालों के अंदर, देश के अंदर एक लाग से ज्यादा सरकारी स्कूल बंद हो गए, यह सरकारी आपने बोखते हैं, तो क्या पिछले 15 सालों में, देश की जनसंके कम हो गई है, जनसंके तो बढ़ रही है, तो जब जनसंके बढ़ रही है, तो सरकारी स्कूल बढ़ने चाहिए थे, लेकिन एक लाग से जादा सरकारी स्कूलों का बढ़ हो जाना, और पाच लाग से जादा प्राइबेट स्कूलों का खुल ज यही सोरी सारा करता है कि सरकारों ने पूजी वाथ को बढ़ावा दिया सरकारों ने एक सेक्षन ऑफ सोसाइटी को जो पीडि पिछड़े गरीब उनके बच्चे पड़ लिके कहीं काभिज ना बन जाए चुकि अगर उनके बच्चे अच्छे सिखसा मिलेगी अच्छा स्वास मिलेगा और लिके काभिज वरेंगे तो इनकी फैक्टरी में मजदूरी कोन करेगा इनके खेट में मजदूरी कौन करेगा इसलिए हमारे लोगों को मजदूर बनाये रखने के लिए जान बुज का नो डिटेंसल पॉलीसी भी लागू कर दी कि किसी को फेल मत रो पहली से और आफ़ी तक ऐसे ही पास कर दो तो यह जो देश की बरबादी की है यह किसी और नहीं देश में जो सरकारे रही है उन सरकारों ने खुद की है आज जंता को तैगरना चाहिए जंता को सोचना पड़ेगा कौन उनके फेवर में है कौन उनके खिलाफ है कौन बाबा साहिब के समिदान को पसंद गरता है कौन मंस्मुर्थी को लाना चाहता है मंस्मुर्थी में देश का बला है यह जoglo खुद्धरॉबा साहिब के समिदान में देश का बला है यह देश के द्यूब को तैकर्मा पड़ेगा और सरकार को हर कीमते अकाउंटपर बनना ही पड़ेगा लेकिन इसके लिए जनता को तयाब होने की जरुद है अगर जनता तयाब नहीं है तो सरकारें कभी भी अकाउंटेबल नहीं मनेंगी वो अपनी मनवर्जी करेंगी तानासाई करेंगी और अपनी इसाफ से पॉलिसी बनाएंगी गरीब गरीब होता चलाएगा जैगा और दो- जैगा एकभार में पढ़ लेना दस लाक करोड की और तू दूसी तर बाकी हमारे उत्यों बंद होते जा रहे हैं हमारे नौरत कंपनिया बारत प्रट्रोलिया हमारे MPNL, BSNL ये सब बंद होने के कारण पर सब भिक रहे हैं हमारे एर इंडिया वो भिकने जा रहा है हमारे बैंक को बचाने के बहुत सारे बैंकों को मर्च करके उसको जिन्पर रखने की कोसिस की जा लिए है जो हमारी GDP 88.2% थी वो आज अगर उस वाले पहमाने से ना पे तो आज वो 2.5% बची है तो देश की तर जा रहा है हम लोग क्या अबनूर है क्या कि देश घटे में जा र इस लड़ाई को केवल कुछ नेता नहीं समास के लोगों को भी आगा अगर डड़ना पड़ेगा वरना वही होगा हर साल दो तिर प्रोग्राम कर लिए हम जैसे कुछ लोग बला लिए बासन दिलवा दिया और बात केवल जैभीम करने से दाम नीचे लेगा जैभीम को अप जैबी schacht करना पड़ेगा, एक तरह जमभावा सहित की बात करें, बुद्ज की बात करें, नय की बात करें और फूर अपने समास के अपने लोगों को साथ अमन्याई करें और जहां अपने समाद के अधकुक की बाता है वाद चुप हो जाए पाइटी की लाइन है इसके चुप रहना गोल्डा नहीं है ऐसे सारी लाइनों को तोड़ना पड़ेगा की तोड़े परे काम नहीं चलेगा राज्रिथी आएगी जाएगी कुशी आती रहती रहेंगी जब तक लोग एथा नहीं करेगा हमारे रितयृत्ट Гणी यह कुशी बड़ी चीज नहीं है मानमता बड़ी समाज करख रशी बड़ी चीज हैं के जब तक हम यह कीर्व हरा कि काम चलने वाल कि रही हैं कि मेरे खुद इस दिगांस आज को अधर कि लएगए कुछ होने वाला नहीं है कुछ नहीं वदने वाला कि अब तर्ली भी बंते है कितने ही मने आगे भी मनेंगे जब हम और दू चिंदी ने रहे быть तब भी मनेगे लेकिन क्या इससे देश आगे बढ़ेगा क्या इससे हमारे समाज के लोगों के जीव cherry इस तरह में को सुदार आने वाला है जब तक समयदान के प्रती जवाब देगी अकाउंट इवरेटी सरकार नहीं मानेगी और सरकार तब मानेगी जब जनता गिरिवान पकड़के मुश्बूर करेगी कि तुम्हें समयदान के प्रती जवाब देग भोना पड़ेगा इसके बना कोई मुझे लगता है डेमोक्रेसी का कोई मीलिंग नहीं है इसके बना मानाता का कोई मीलिंग नहीं है हुमेलिटी और डेमोक्रेसी बिना इक्वालिटी बिना जस्टिस बिना प्रदरूर इसके कुछ नहीं है इसका कोई मोल नहीं है बारत के समयदान के लख से लिए ये केंदिर में जुस्ता का रहे हैं ये भी हमें अर्बन लख से लिए करके जेल में डार सकती है उसको पूरी जाथी इस पाद का ढर भी नहीं है हम जेल जाने के तैयार है हम मन से तैयार बैठे जब चाहिए तरगा देना लेकिने समाज के लाइन लेड़नी अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंची का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले